नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का आपके अपने यूटुब चैनल सरकारी भारत में दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम डिसकसन करने बाले हैं SSC MTS की फाइनल कट ओफ के बारे में ये एक्सपेट कट ओफ मैं आपको बताने बाला हूँ जनरल, OBC, SCST और EWS केंडिडेट के लिए कट ओफ क्या रह सकती है इस बार SSC MTS की फाइनल की कट ओफ तो उसके बारे में इस वीडियो के अंदर हम डिसकसन करने वाले हैं दोस्तों आप सभी को बता दूँ कि जो MTS Tire 1 का एक्जाम हो चुका है और MTS Tire 2 यानि कि जो Descriptive Paper है उसका भी एक्जाम हो चुका है तो उसके लिए अब फाइनल कट ओफ आनी है तो फाइनल कट ओफ सबसे पहला कोशन है कि कब आईगी ये भी कोशन है और कि expected कट ओफ कितनी रह सकती है यानि कि cut ओफ कितनी जा सकती है अभी मैं आपको बताने बाला हूँ expected कट ओफ तो उससे आपको एक अनुमान लग जाएगा कि आपके नमबर्स उसको क्रॉस कर रहे हैं या नहीं इस बार कट ओफ कम जाएगी क्या ये भी एक सबसे वड़ा इसी हुए और जोइनिंग लेटर डेट की बारे बे और सबसे बड़ी बात है लेटेस्ट अपडेट इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने बाला हूँ तो आपको कुछ भी नहीं करना सबसे पहले वीडियो को अंतु तक देखिएगा वीडियो चलागे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नहीं आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ही न भूलिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलते ही रहे और आप मेरी वीडियो इसको देखते रहे हैं वीडियो को सेर कर दीजिएगा तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं अपनी इस वीडियो को तो सबसे पहले मैं जनल की कट ओफ के बारे में डिसकसन करने बाला हूँ सबसे पहले एक्सपेक्टेड कट ओफ के बारे में हम डिसकसन करेंगे कि एक्सपेक्टेड कट ओफ कितनी जा सकती है और सबसे पहला number मैंने लिया है general का आपको बता दू state wise cut off गई है लेकिन जो safe score है हम बोल सकते हैं कि ये सभी states के लिए एक safe score है चाहें आप किसी भी state में आते हो आपका selection हो जाएगा मुझे लगता है कि general के लिए अगर किसी candidate general का है तो अगर उसका score टायर वन में 82 प्लस है टायर वन के exam में 82 प्लस है क्योंकि टायर वन में हमने देखा उत्तर प्रदेश की 75 ही गई देहली की 76 के करीब गई राजिस्तान की भी ऐसे ही गई तो एक safe score की बात करें तो according to vacancies 82 प्लस 82 प्लस आपका general का safe score माना जा सकता है हर एक state के लिए मैं बात कर रहूं next अगर दूस्तों बात करें कि OBC की cutoff कितनी जा सकती है OBC की cutoff जो मैं आपको expected cutoff बता रहा हूँ इसमें 2 से 2,5 नमबर 2 से 3 नमबर उपर नीचे हो भी सकता है next अगर OBC की cutoff के बारे में बात करें तो अगर किसी के 78 प्लस मार्क्स है चाहें उस state की cutoff चाहें कितनी भी गई हो 78 प्लस मार्क्स हैं तो वो एक safe score बोला जा सकता है हो स next दोस्तों आपको बताने बाला हूँ SCST की cutoff के बारे में तो SCST की cutoff है यह आपकी जो expected cutoff है यह इतनी रह सकती है मेरे अनुमानित और मैं तमाम यूटूबर्स को भी देखता हूँ और Google पर भी चेक करता हूँ उसके बाद ही आपको बताता हूँ क्योंकि बहुत बड़ा ए 68 प्लस हैं अगर किसी candidates के 68 प्लस हैं तो उसका SCST में उसका safe score मानना जा सकता है और उसका हो जाएगा next अगर दोस्तों बात करें EWS जो के सबसे कम मैंने लिखा है सबसे कम लिखा है तो EWS तो इसकी जो cut-off है यह आपको बता दू 74 प्लस दो नंबर उपर या दो नंबर नीचे हो सकता है यह EWS के लिए अब आपको एक चीज और बतानी वाल या हूँ में कि टायर 2 का जो exam हुआ जिसमें जनरल के जो candidates के थे उनके लिए 40% compulsory है 40% compulsory है यह आपको लाना ही लाना है एंड वो भी CSCST की बात की जाए तो इसमें आपको 33% लाना है यानि कि जो 50 नंबर का paper हुआ था उसमें से साड़े सत्रे नंबर आपके आने ही चाहिए कम से कम साड़े सत्रे नंबर के करी आपके आने चाहिए तभी आप tire to exam को clear कर पाएंगे तभी आप tire to exam को clear कर पाएंगे नेक्स्ट अगर दोस्तो बात करने वाले हैं क्या इस बार cutoff कम जाएगी तो हाँ पिछली बार की तुलनमे अगर vacancies को देखा जाए दोस्तो vacancy को देखा जाए तो पिछली बार की तुलन बिल्कुल भी नहीं हूं नेक्स्ट वीडियो के अंदर इस बात के बारे मैं बताने वाला हूं कि joining later date आपकी क्या है तो उसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे वीडियो को like कर दीजे और वीडियो को share कर दीजे facebook, instagram, telegram और whatsapp के जह जहां आप जोड़े हो अपने दोस्तों के साथ उन सभी के साथ इस वीडियो को share कर दीजे दिए दोस्तों उम्मीद है आपको आज का session अच्छा लगा होगा अगर आपको session अच्छा लगा तो वीडियो को like किजे चैनल को subscribe किजे और share किजे थैंक्यू थैंक्यू for watching this वीडि में और SSC MTS की updates में आपको समय समय पर देता रहूँगा